हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। आज हम पौधे को उगाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाली एक नई टेक्निक, हाइड्रोपोनिक टेक्निक के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिसे आमतौर पर मिट्टी रहित खेती के रूप में भी जाना जाता है। और इसके लिए हमें सबसे पहले इस पद्धति के महत्व को समझने की जरूरत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको हाइड्रोपोनिक बागवानी का संपूर्ण परिचय दूंगा और क्योंकि ये सीरीज का पहला वीडियो है तो हम आने वाले समय में और कौन से विषयों को इसमें कवर करने वाले हैं उसकी भी जानकारी आपको उपलब्ध कराऊंगा। सो आइए शुरू करते हैं हाइड्रोपोनिक का परिचय। पिछले कुछ सालों में लोगों की रुचि उनके भोजन के उत्पादन के तरीकों में बहुत बढ़ गई है। अधिक से अधिक उपभोक्ता सुरक्षित भोजन चाहते हैं जो पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बगैर की प्रथाओं के साथ उत्पादित किया गया हो और रासायनिक कीटनाशक अवशेषों से मुक्त हो। इसी वजह से आज का जागरूक उपभोक्ता अपने स्वयं के भोजन को खुद ही तैयार करने के विकल्प चुन रहे हैं और कई लोग ऐसा करने के लिए जैविक या हाइड्रोपोनिक तरीके पर पसंद कर रहे हैं। हम में से अधिकांश लोग जो अपने घर के बगीचे में सब्जियां उगा रहे हैं, शायद ये सोचते हैं कि हमें बस इतना करना है कि मिट्टी में कुछ बीज बो दे और उसे पानी दे और वे अंकुरित होकर एक उत्पादक पौधों में विकसित हो जाएंगे और हमें अच्छी उपज देंगे। हालांकि यह सोच एक इच्छा से ज़्यादा कुछ नहीं है, जब तक कि हम मिट्टी की सफल खेती के लिए उचित तौर तरीकों को अच्छी तरीके से नहीं जानते हैं। वास्तव में हमें मिट्टी की संरचना, उर्वरक की आपूर्ति, पानी का सही व्यवस्थापन, कीट और रोग प्रबंधन और अन्य कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। यदि आप भी उन चुनौतियों का सामना कर रहे हैं तो आपके मन में भी सवाल उठता होगा, क्या कोई और तरीका है जो हमारे सब्जी के उत्पादन को इन सीमित कारकों के ऊपर बेहतर नियंत्रण दे सकता है? हाइड्रोपोनिक कल्चर इसका सही उत्तर हो सकता है। हाइड्रोपोनिक वास्तव में घर के अंदर या बाहर बिना मिट्टी के इस्तेमाल किए पौधों को उगाने की एक विधि है, जिसमें पौधों के विकास के लिए आवश्यक खनिज तत्वों को जमीन से खींचने की बजाय पौधों को उनकी जड़ों को आपूर्ति किए गए हुए पोषक तत्व युक्त पानी के माध्यम से अपना सारा पोषण मिल जाता है। वास्तविक रूप से मिट्टी में या हाइड्रोपोनिक तरीके से बढ़ते पौधों की अच्छी पैदावार के लिए उनके पर्यावरण के दृष्टिकोण से समान स्थिति की आवश्यकता रहती है। हालांकि हाइड्रोपोनिक के साथ मिट्टी के मुकाबले आप कई सीमित कारकों पर बेहतर नियंत्रण कर सकते हैं।
यदि इससे एक कदम हम आगे बढ़ते हैं और सब्जियों को एक ग्रीन हाउस में हाइड्रोपोनिकली उगाते हैं तो हम कुछ बाहरी सीमित कारकों जैसे कि प्रकाश, आर्द्रता और तापमान को भी नियंत्रित कर सकते हैं और अपने पौधों में एक बड़ी मात्रा में कीट और रोग की समस्याओं से बाहर आ सकते हैं। इसके अलावा यह हमें साल भर पौधों को उगाने में सक्षम बनाएगा और ग्रीन हाउस ऑफ सीजन के दौरान भी उच्च गुणवत्ता वाले पौधों का उत्पादन कर सकते हैं। हाइड्रोपोनिक्स कई तरह की परिस्थितियों में काम करता है। सीमित या बिना जगह वाले लोग, जैसे कि शहरी निवास में रहने वाले अपार्टमेंट या किराएदार, जिनके पास बाहरी बगीचा नहीं हो सकता है, हाइड्रोपोनिक को विशेष रूप से उपयोगी पाते हैं। आप घर के रसोई के अंदर या कोई धूप वाली बालकनी में रोज लगने वाली पत्तेदार या औषधीय वनस्पतियों को उगाने से लेकर अपने घर के बगीचे की अंदर या छत पर अपनी दैनिक सब्जियों की जरूरत को उगाने तक का, या तो फिर बड़े पैमाने पर व्यावसायिक संचालन में कई सारे पौधों को एक साथ हाइड्रोपोनिक तरीके से उगा सकते हैं, क्योंकि इसको बहुत ही आसानी से विस्तृत किया जा सकता है। आप कृत्रिम लाइटिंग की मदद से उपलब्ध स्थान को अनुकूलित करके एक बंद कमरे के अंदर भी पौधों को उगाने के लिए जा सकते हैं। यह सब कुछ संभव है हाइड्रोपोनिक तकनीक में। वैसे देखा जाए तो मिट्टी में उगाई जाने वाली अधिकांश फसलें हाइड्रोपोनिक रूप से उगाई जा सकती है, परंतु आर्थिक व्यवस्था के कारण ज्यादातर ध्यान हाइड्रोपोनिक्स प्रणाली में कुछ सबसे अच्छे बढ़ने वाले पौधों पर ही सीमित है, जिनमें से जड़ी बूटियां, सलाद, साग, टमाटर, मिर्च, बैंगन, ककड़ी और स्ट्रॉबेरी सबसे लोकप्रिय है। एक नियम के रूप में ऐसे पौधे जो कि मक्के की तरह लंबे होते हैं, गहरे तने वाले और आलू की तरह कंदमूल वर्ग के होते हैं, उनसे बचना चाहिए, जहां लाभ से लागत का अनुपात उत्साहजनक नहीं होता है। वो फसलें हाइड्रोपोनिक उत्पादों के, के बीच लोकप्रिय नहीं है। यदि आप एक हाइड्रोपोनिक परियोजना शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको सबसे पहले हाइड्रोपोनिक तरीके से बढ़ते पौधों को विकास के लिए मूलभूत सिद्धांतों को सीखना होगा। पौधों की वृद्धि में कई चयापचय प्रक्रिया शामिल होती है। पौधे मुख्य रूप से तीन वस्तुओं के कारण बढ़ते हैं: आवश्यक पोषक तत्व, पानी और धूप। एक पारंपरिक बगीचे में मिट्टी पौधे को जमीन से बांध के रखती है और पानी और पोषक तत्वों के लिए एक जलाशय के रूप में कार्य करती है, जबकि हाइड्रोपोनिक प्रणाली जड़ों को सीधे पोषक तत्व युक्त जलीय घोल प्रदान करके मिट्टी की आवश्यकता को समाप्त करता है, जो पौधे को खुराक और पानी उपलब्ध कराती है, जबकि पूरक कृत्रिम लाइट सूर्य प्रकाश की नकल करते हैं, जिसे पौधों की विकास होती है। यह एक बहुत सरल व्याख्या की तरह लगता है और भविष्य की सबसे आशाजनक कृषि तकनीक को अपनी पूरी क्षमता दिखाने के लिए पर्याप्त नहीं है। इसके लिए आपको हर उन विवरण को जानने की जरूरत है जो आपको हाइड्रोपोनिक तकनीक को सफलतापूर्वक विकसित करने में सक्षम बनाते हैं। चीजों को सरल बनाने के लिए आपको मेरी विस्तार से बताई हुई प्रक्रिया का पालन करने की आवश्यकता है, जिस पे ध्यान देते हुए आप घर के बगीचे में या ग्रीन हाउस में साल भर सब्जियों का भरपूर उत्पादन कर सकते हैं। और ये सब कुछ वीडियो श्रृंखला के आगे के भाग में आ रहा है, तो कृपया वीडियो पर बने रहिए और यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें।
पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक ज़रूर करिए। मेरी दी हुई जानकारी उपयोगी लगे तो उसे शेयर ज़रूर करें और आपकी राय और सुझाव कमेंट बॉक्स में लिखें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए नीचे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
इस वीडियो श्रृंखला में आप हाइड्रोपोनिक की सभी मूलभूत बातों को जान पाएंगे। मैं हाइड्रोपोनिक या सॉइललेस ग्रोइंग के बारे में अंदर से बाहर तक की सभी बातों के बारे में विस्तार से बताने जा रहा हूं, जिसमें हाइड्रोपोनिक क्या है, क्यों करना चाहिए और कैसे कर सकते हैं, उसकी एक विस्तृत परिभाषा, संक्षिप्त इतिहास, प्राचीन काल से उसका विकास, आज का वर्तमान और भविष्य की कुछ संभावनाएं, साथ में इसके लाभ और सीमाएं, हाइड्रोपोनिक और उसके समकक्ष एरोपोनिक्स और एक्वापोनिक्स सहित विभिन्न प्रणालियों की जानकारियां और इनकी विभिन्न फसल के लिए उपयुक्तता, उपयोग में आने वाले विभिन्न मीडिया और पौधे के अनुरूप उनके विकल्प या चुनाव, पोषक तत्वों की जरूरियात और पौधों की वृद्धि के लिए उनका महत्व, पोषक तत्वों के अलग-अलग फॉर्मुलेशन और विकास को अधिकतम करने के लिए उसके नियंत्रण और उपायों के बारे में, फसल अनुसार आवश्यकता और अच्छी व्यवस्थापन का विस्तार से विवरण, इसके साथ कम लागत से लगने वाली कुछ प्रभावी सरल डू इट योरसेल्फ प्रणालियां जो आप खुद घर पे आसानी से तैयार कर सकते हैं और जो आपको अपना भोजन सफलतापूर्वक उगाने में सक्षम बनाएगी। इसके अलावा मैं आपके साथ बड़े वाणिज्यिक सेटअप के लिए लागत और उत्पाद का विश्लेषण बताऊंगा और मेरे हाइड्रोपोनिक सेटअप के बारे में जानकारी और उसका नियमित प्रदर्शन अपडेट करता रहूंगा और आपकी क्वेरी के आधार पर और कई चीजें वीडियो के द्वारा आपसे साझा करूंगा।
ग्रीन हाउस या पॉली हाउस हाइड्रोपोनिक प्रणाली के पूरक है। वैसे दोनों ही अलग अलग विषय है, बट लेकिन जब साथ में उसको उपयोग लेते हैं तो वो खेती को लाभदायक बनाने में उत्कृष्ट परिणाम देते हैं, जिसके सफलता के लिए आपको विशिष्ट फसल के अनुरूप स्थानीय क्षेत्र स्थितियों के आधार पर संरक्षित संरचना के प्रकार और उनकी उपयोगिता और संचालन के बारे में पूरा पता होना चाहिए, जिसके बारे में मैं आने वाले समय में विस्तार से संरक्षित खेती पर एक अलग श्रृंखला के तहत आपको बताऊंगा। यदि आप वास्तव में इन विषयों में रुचि रखते हैं और यह तकनीक सीखना चाहते हैं तो आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको YouTube पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और आपको बेल नोटिफिकेशन बटन को चालू रखना होगा, जो आपको मेरे नए वीडियो अपलोड को अलर्ट कर देगा। वीडियो को अंत तक क्रम अनुसार जरूर देखें, क्योंकि मैं सफल बागवानी के लिए कई सारे आसान नुस्खे साझा करने जा रहा हूँ। मेरे काम की सराहना करने के लिए आप मुझे लाइक जरूर दें और इसे समान विचारधारा वाले लोगों के साथ साझा करें, क्योंकि मेरा उद्देश्य अधिक से अधिक लोगों को इस तकनीक के बारे में सरल तरीके से जागरूक करना है, ताकि वो भी जगह की कमी की परवाह किए बगैर यदि किसी के घर के पास छत के ऊपर या यहाँ तक कि बालकनी में खुली जगह है जहाँ पौधे उगाने के लिए दिन के कुछ घंटे रोशनी की उपलब्धता होती है, तो वो अपना स्वयं का भोजन खुद उगाना शुरू कर सके। इसी चैनल पर आप मेरे अन्य वीडियो में जैविक खेती के बारे में भी जान सकते हैं।
किसी भी विषय की संपूर्ण माहिती के लिए सबसे पहले उसके इतिहास को जानना जरूरी है। तो वीडियो के आगे के भाग में मैं आपको हाइड्रोपोनिक का एक संक्षिप्त इतिहास, प्राचीन काल से उसका विकास, आज की उसकी स्थिति और भविष्य की कुछ संभावनाओं के बारे में आपसे बात करूंगा। सो, कहीं जाइएगा नहीं, जुड़े रहिएगा। Happy growing.